साल दर साल तो नतीजे अच्छे रहेंगे, एक्सपेक्टेशन तो यही है, जाहिर सी बात है पिछले पूरे साल में हमने देखा जिस तरह से कीमतें बढ़ी है उसका एक बहुत बड़ा फायदा मिलेगा, लेकिन साथ ही साथ जो ओवरऑल खर्चे हैं वो भी बढ़े हैं, इसके लिए कहीं ना कहीं आपको ध्यान रखना है मार्जिन पे, जो कि शायद थोड़े सबड्यूड रह सकते हैं। सालाना आधार पे वॉल्यूम से 50% के आसपास की बढ़ोतरी है, रियलाइजेशन जो है उसमें सालाना आधार पे करीब 5% और तिमाही आधार पे, सालाना आधार पे 1% माफ कीजिएगा, और तिमाही आधार पे करीब 5% के आसपास की बढ़ोतरी होगी। बढ़ते वॉल्यूम के चलते रियलाइजेशन में भी सुधार होगा। ऑपरेटिंग खर्च के कारण मार्जिन जो है वो दबाव में रहने वाले हैं। हमारा अनुमान है सेल्स साल दर साल 47% बढ़ेगी, क्वार्टर क्वार्टर 11.5% गिरेगी। मार्जिन जो है साल दर साल 27% से गिर के 26.7% पे आएंगे। क्वार्टर क्वार्टर भी मार्जिन जो है वो गिरने वाले हैं। मुनाफा 610 करोड़ पे आएगा, साल दर साल 34% बढ़ेगा, लेकिन क्वार्टर क्वार्टर करीब 8.3% गिरने वाला है। आगे नजर रखिएगा, ये कंपनी राजस्थान की जो फैसिलिटी है उसका काम पूरा होने की उम्मीद लगाए लगा रहे हैं अगली तिमाही में, तो उसके ऊपर क्या अपडेट है, मांग और कीमतों के लेकर स्थिति क्या है फिलहाल, ये कंपनी से जानना काफी बेहतर होगा। और उत्तर और पश्चिम में मार्केट की क्या स्थिति है ये कंपनी से जानना होगा। तो नतीजे वैसे तो साल दर साल अच्छे रहेंगे, लेकिन हाँ मार्जिन भले वो साल दर साल हो, क्वार्टर क्वार्टर थोड़े बहुत प्रेशर में रह सकते हैं।